Vibhav Kumar पांच दिन की पुलिस रिमांड पर है, उनसे पूछताछ की जा रही है। उनसे पूछा जा रहा है कि आखिर उन्होंने swati maliwal पर हमला क्यों किया, क्या उनसे ऐसा करने के लिए किसी ने कहा था। वैसे दिल्ली पुलिस की जांच में अब तक जो बातें सामने आई हैं वो बेहद चौंकाने वाली हैं। पुलिस के मुताबिक वारदात के वक्त का सीसीटीवी फुटेज गायब है। पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज से छेड़छाड़ की आशंका जताई है, कहा है कि सबूतों को नष्ट करने की कोशिश की गई है। दिल्ली पुलिस को सीएम हाउस से एक वीडियो पेन ड्राइव मिली है जो कि जांच के दौरान ब्लैंक निकली। दिल्ली पुलिस का यह भी कहना है कि Vibhav Kumar ने अपने मोबाइल को फॉर्मेट कर लिया है, अब वहां से कोई डेटा रिकवर करना खासा मुश्किल हो गया है। Vibhav Kumar पांच दिन की पुलिस रिमांड पर है। दिल्ली पुलिस विभव से पूछताछ कर रही है। दिल्ली पुलिस की रिमांड कॉपी में जो लिखा है वो चौंकाने वाली जानकारी है। पुलिस ने पूरी घटना का जिक्र विस्तार से किया, बताया है कि कैसे विभव ने swati maliwal के साथ मारपीट की और इसके बाद कैसे सबूतों के साथ छेड़छाड़ की कोशिश की गई। रिमांड कॉपी में और क्या-क्या बातें लिखी हुई है, पुलिस ने अदालत में विभव के रिमांड के लिए और क्या दलीलें दी, ये सब हम आपको पॉइंट टू पॉइंट बताएंगे, एक एक पेज आपके सामने रखेंगे। दिल्ली पुलिस की रिमांड कॉपी में तेरह मई की घटना का पूरा जिक्र है। लिखा है कि राज्यसभा सांसद swati maliwal सीएम हाउस के ड्राइंग रूम में बैठकर arvind kejriwal का इंतजार कर रही थी। इतने में ही विभव आ गए और आते ही उन पर चिल्लाना शुरू कर दिया। इसके बाद विभव ने उनके साथ मारपीट की, उनके संवेदनशील अंगों पर प्रहार किया, उनका सिर ड्राइंग रूम की सेंटर टेबल पर पटका, उन्हें गालियां दी और देख लेने की धमकी भी दी। swati maliwal की शिकायत के बाद दिल्ली पुलिस की क्राइम और फॉरेंसिक टीम जांच के लिए जब सीएम हाउस पहुंची तो वहां मांगने पर भी उन्हें सीएम हाउस में लगे हुए सीसीटीवी का डीवीआर नहीं दिया गया। जिस जगह कैमरा और डीवीआर लगा हुआ था वहां जांच टीम को नहीं जाने दिया गया। सीएम हाउस की तरफ से पेन ड्राइव में ड्राइंग रूम तक का एक वीडियो जरूर दिया गया, लेकिन वो वीडियो फुटेज सबसे अहम जगह जहां पर होना चाहिए था उस स्पॉट पर वो ब्लैंक था। इसके बाद कल यानी कि अठारह मई को जब पुलिस सीएम हाउस पहुंची तो आरोपी Vibhav Kumar वहीं पर मौजूद था। विभव जांच में सहयोग नहीं कर रहा था, पुलिस के सवालों का सही से जवाब भी नहीं दे रहा था। सीन ऑफ क्राइम पर मौजूदगी से इस बात की आशंका है कि वो वहां सबूत मिटाने की कोशिश कर रहा था। रिमांड कॉपी में यह भी लिखा है कि Vibhav Kumar बेहद प्रभावशाली है, वो चश्मदीदों पर दबाव डाल सकता है। दिल्ली पुलिस ने विभव के रिमांड मांगते वक्त कोर्ट को बताया है कि उसके ऊपर मौजूदा महिला सांसद के साथ मारपीट करने का गंभीर आरोप है। आरोपी के खिलाफ दो सौ, दो हज़ार सात में नोएडा में भी एक केस दर्ज है। उसने सबूतों को मिटाने की कोशिश की है। विभव ने मुंबई में अपने मोबाइल को फॉर्मेट भी कराया है। पुलिस को अपने मोबाइल का पासवर्ड भी अभी तक नहीं बताया है। आरोपी ने घटना से जुड़े हुए सभी सबूतों को गायब किया। पुलिस ने यह भी कहा है कि मुख्यमंत्री के पीए के पद से हटाए जाने के बाद भी विभव उनके साथ किसी न किसी वजह से जुड़ा रहा और इसकी भी जांच करना जरूरी है।